इसी के सामने इतना भी मज्चुको, कि उठते समय आपको किसी का सहारा लेना पड़े दिल में आने का रास्ता तो होता है, लेकिन जाने का नहीं होता इसलिए जब लोग दिल से जाते हैं, तो दिल तोड़ के जाते हैं कड़वी गोलियां चबाई नहीं जानी, निगली चाती हैं उसी तरह जब जिन्दगी में दोखा, अपमान और हार मिले, तो उन्हें सीधा गटक जाओ तो कि अगर उन्हें चबाते रहोगे, याद करते रहोगे, तो पूरी जिन्दगी कड़वी हो जाएगी मिलके बिचरना दस्तूर है जिन्दगी का, एक यही किस्सा मशूर है जिन्दगी का, पीते हुए पल कभी लाटकर नहीं आते, बस यही सबसे बड़ा कसूर है जिन्दगी का, सिर्फ दर्द सहने वाला ही जानता है, कि दर्द कितना गहरा है वैसे तो दिल बहुत बड़ा है मेरा और हर किसी की आउकात नहीं वहां रहने की अपना पूरा समय खुद को बहतर बनाने में लगाओ क्योंकि अब रिष्टे इंसान से नहीं पैसों से बनने लगें ये दुनिया है, ये तो सताती रहेगी आप बस मुस्कुराना सीख लीजी जब आपको काटने वाले भी आपको चाटने लगें तब समझना कि अब वक्त तुम्हारा है आजकल के रिष्टों से अच्छी तो मोबाइल की बैटरी होती है खत्म होने से पहले कम से कम वार्निंग तो देती है सब को जानते हुए भी अगर आप गलत को गलत नहीं कह सकते तो आप अपने हक के लिए कभी नहीं लड़ सकते हम तूटे हुए लोग हैं जनाब हम बोलना नहीं खामोश रहना पसंद करते है जो प्रेम में रहते हैं वो चल नहीं समझ पाते हैं और जो चल में रहते हैं, वो कभी किसी का प्रेम नहीं समझ पाते। इनसान वही श्रेष्ट होता है, जो बुरी स्थिती में फिसले नहीं और अच्छी स्थिती में उचले नहीं, अक्सर अपना अपना कहने वाले दगा कर जाते हैं और मीठा बोलने वाले ही अक्सर खंजर भूप जाते हैं पता नहीं इतनी होशियारी कहां से सीखते हैं लोग साथ भी रहते हैं और जलते भी हैं रिष्टे भी निभाते हैं, दुश्वनी भी निभाते हैं मुँपर कुछ और और पीट पीचे कुछ और ही होते हैं गिद भी कहीं चले गए हैं लगता है उन्होंने देख लिया है कि इनसान हमसे अच्छा नोचता है कुछ खास लोग थे जिन्दगी में ऐसे आए जिसे जाएंगे ही नहीं और ऐसे गए जिसे कभी थे ही नहीं मजाग तो हमें बाद में बनाया जाता है पहले तो लोग हमें अपना बनाते हैं कूटे नहीं हैं हम तोड़े गए हैं रोए नहीं हैं रुलाए गए हैं हमें नहीं पता कि हम कैसे हैं लेकिन इतने बुरे भी नहीं हैं जितने बनाए गए हैं कलाश तो है वादा निभाने वाले की वरना वादा तोड़ने वाले तो हर जगह मिलते हैं कभी-कभी मन को मना लेना ही भेतर होता है क्योंकि हर जित हमें खुशी नहीं देती जो लोग अपनी गलती नहीं मानते वो आपको अपना कैसे मानेंगे गुरूर किस बात का करूँ मरने के बाद मेरे अपने ही मुझे चूने के बाद हाथ दोएंगे ये भी खासियत है मुझ में कि मैं किसी का खास नहीं वो तम से सरवो तम सरफ वही हुआ है जिसने अपनी बुराईयों को सुना है और सहा है जिसका भी साथ दो खुले आम दो विरोधी कहलाओगे गद्दार नहीं आजकर लोग हक तो जताना चाहते हैं लेकिन रिष्टा निभाना नहीं चाहते जो प्रयास करना नहीं जानते उन्हें हर समस्या बड़ी लगती है अता उनकी भी नती शायद हम ही गलत समझ बैठे वो तरस खाकर बात करते थे और हम उसे महबबस समझ बैठे मुझे इंतिजार है जिन्दगी के आखरी पनने का सुना है कि आखर में सब ठीक हो जाता है आप किसी को भी अपनी जन्दगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाए तो कि जब वो इंसान बदलता है तो आप उनसे नफरत नहीं करते बलकि अपने आपसे नफरत करने लगते है बात बात पर गुसा करने वाले लोग वही होते हैं जिने हमेशा कुछ से ज़ादा किसी और की फिक्र रहती है बचपन में कहानी सुन कर सोते थे आज अपनी ही कहानी पर रोकर सोते हैं पता नहीं क्यूँ छोड़के चले जाते हैं वो लोग जिने हम जिन्दगी समझ कर कभी खोना नहीं चाते दोस्त वो होता है, जिसके साथ बातें खुल करकी जा सके ना कि संभल कर करनी पड़े कोई भी अपना नहीं होता यहां सब टाइम पास करने के लिए हमें अपना बनाते हैं दूर रहना है मुझे उन सब से जो मेरे साथ रह कर भी मेरे साथ नहीं है जो तुम्हारा मूल्य ना समझे उसके सामने जबर्दस्ती कभी अपना प्रेम मन दिखाओ मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं बस कोई था जिससे ये उम्मीद नहीं थी अच्छे लोगों का हमारी जिन्दगी में आना हमारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना हमारा हुनर होता है पटना पीषना और निचोड़ा जाना अंतिम बून तक गन्ने से भेतर कौन जानता है कि मीठा होने का कितना नुकसान होता है पर बात करना था तो किसी और तरीके से कर दे जिन्दगी बन कर जिन्दगी ही चीन ली तुमने प्यार की कदर तुझे तब होगी जब तेरा इश्ग तेरे सामने किसी और का हो जाएगा ढोकरे खाता हूं पर शान से चलता हूं मैं कुले आसमान के नीचे सीनात तान के चलता हूँ करता वही हूँ जो मुझे पसंद है माना कि उम्र कम है लेकिन होसले बुलंद है जिन्दगी है तो आसान कैसे होगी आसान हो गई तो फिर जिन्दगी कैसे होगी आज के युग में अमीर का अपराद गलती माना जाता है और गरीब की गलती भी अपराद मानी जाती है कोई ऐसा सेनिटाइजर भी बनाओ जिससे मन का मैल और दिल की नफरत भी दुल जाए इसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो क्योंकि जो आपका है वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा नफरत की एक बात बहुत अच्छी है कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती कि इतनी अजीब बात है ना लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं इस जिंदगी मां जैसी होनी चाहिए किसी को कोई फरक नहीं पढ़ता कि दूसरों के पास कैसी है सब को बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है शरारते करो साजिशे नहीं हम शरीफ जरूर हैं येकिन वेवकूफ नहीं जब इंसान का दिल तूटता है न सिर्फ दिल ही नहीं तूटता उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है जो सिर्फ आप से होता है परमशत्रू से भी ज़्यादा खतरनात होता है गलत दिशा में भटकता हुआ मन रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं कि अब अकेले पन से महब्बत सी हो गई है जिसके पास ज़्यादा अप्शन्स होते हैं वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते किसी के लिए इतना भी क्या टूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ हमेशा किसमत ही खराब नहीं होती कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं आदमी के शब्द नहीं बोलते पलती उसका वक्त बोलता है नजाने किस बात पे इनसान को नाज है जो आकरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है नजर भी क्या चीज़ है ये उसी को ढूनती है जो इसे नजर अंदास करता है आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे मैं महब्बत भुलाने का हुनर सिखाता हूँ तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आदतें बुरी रखो एब ना हो तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते बजह चाहे जो भी हो दोखा आखिर दोखा ही होता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में है खुद जैसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे दूरिया मायने नहीं रखती जब दिल एक दूसरे से वफादार हो आज के जमाने में जादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गिराने वाले अगर अपने हो तो संभलने में बहुत वक्त लगता है आज के जमाने में लोग आपकी कदर तब करते हैं जब उनको आपकी जरूरत होती है पुश रहना सीखो इससे पहले की उदास रहना आपकी आदत बन जाए कोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो तो 95% चांसेस यह है कि आपने सिर्फ वो चीज़े करनी बंद कर दी है जो उन्हें आपसे चाहिये थी बाकी आप में कुछ नहीं बदला लौटे वो लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं जो अपनों के सताय होते हैं अपनों के ठुकराय होते हैं वो बहुत कठोर हो जाते हैं दिल से भी और बोली से भी उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती है पर नचाने क्यों इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती है बनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है कि आप अकेले ही रहना सीखो महबत और नफरत तहने को तो दो मामूली शर्द है लेकिन यही दो शर्द इनसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं समय बताने वाले तो बहुत मिलेंगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेंगे तुफान का आना भी ज़रूरी है जिन्दगी में अभी तो पदा चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर किस्म के लोग देखे हैं अपनी जिन्दगी में मदद लेकर शुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीजें अपना मुल्यक हो देती है और वक्त के बाद मिली चीजें अपना महत्व को देती है मुझे ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं बस उन्हें निभाने का शौट है दिखते तो यहां सभी इनसान है बस फर्क इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ जखमों को भरते हैं फिर से उसी मोड से शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो वो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है जिन्दगी में बच्ताना चोड़ो बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोड़ने वाला पच्ता है समय और शब्द दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करो ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ है और आपके पीछे आपके खिलाफ है अभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यूं खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की मिसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों नहो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है हर इनसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सब से अच्छा जवाब है उस इनसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने में अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खुने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर कसम खालो या अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है प्रेम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सीखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना वही मजा लेता है सब को अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओं की यहां किसी को कोई कदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोश नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोश नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिन्दगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिन्दगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरावक आपको कमजोर नहीं बलकि चैंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्सत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्सत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे ज़ादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं एहसास से काइम रहता है कुछ दिखने की जबरदस्ती में इनसान और भी ज़ादा अदास हो जाता है अब तो मजब कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इनसान को इनसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अकसर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बंग जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं पाते कि वो इनसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है बिश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तैह हर चीज़ बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ मिलते हैं लेकिन बिचडते सब अपनी मरजी से है भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महब्बत होने से भी जादा खत्रनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है न इनसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब कि रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने ही जल्दी तूट भी जाते हैं भ्रमंड और एहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने दिष्टों को बिगाड़ लेता है इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इनसान जहां गुसा आना चाहिए वहाँ पर रो देते हैं अभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बार मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया उतना प्यार कभी पाया ही नहीं किसी को मेरी भी कभी कमी महसूस हो, शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं आप चाहे कितना भी शिद्दस से निभालो रिष्टे, लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है भूलने वाले तो सारे बच गए मर तो वो गए जो अपनी महपत को भुला न सके बढ़ा लीजिए, आपकी पूरी जिन्दगी सुन्दर हो जाएगी जूठी उम्मीद देने से बहतर है इस सच बोलकर आप मना कर दो जिन्दगी में गलत फहमी रखना गलती करने से ज़ादा खतरनाक होता है अगर आप खुश रहना चाहते हो तो अपनी जिन्दगी के फैसले अपनी परिस्थितियों को देख कर ले दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे तो हमेशा दुखी रहोगे जिन्दगी होती तो अपनी ही है और इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करते हैं इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना चाहिए आप क्या हैं? ये जरूरी नहीं है लेकिन आप में क्या है? ये बहुत जरूरी है पीता हुआ कल आपके दिमाग में हैं और आने वाला कल आपके हाथ में है बून सा जीवन है इनसान का लेकिन एहनकार सागर से भी बढ़ा है यहां हर एक शक्स मुसाफिर है एक दिन यादों से भी चला जाता है पीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता पर बीते हुए कल में लोगों का बरताव हर वक्त याद आता है लोगों से जादा उम्मीद मत रखो परना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा ये रिष्टे भी अजीब होते हैं बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कुश होते हैं भरूसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इनसानों पर कर लेते हैं अब मुझे तकलीफ नहीं होती चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे गिराया जाए क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है जिन पर मुझे कुछ से ज़ादा यकीन था जो आपकी भावनाओं को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो वो आपका कभी नहीं हो सकता आपका विश्वास चटान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चटान खड़ी कर सकता है आपका भी यह मत सोचो कि आप अकेले हो बलकि यह सोचो कि आप अकेले ही काफी हो जाया ना करो अपने अलफास हर किसी के लिए बस खामोश रह कर देखो कि आपको समझता कौन है एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान दर्द सहना भी सीख जाता है रूटने का हग तो अपने ही देते हैं परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है किसी को चाहना गलत नहीं होता लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है मैं जब डूबा तो समंदर को भी हैरत होई यह अजीब शक्स है किसी को पुकारता ही नहीं जो इंसान हमेशा खामोश रहता है वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है सच्चा प्यार अक्सर गलत लोगों से ही होता है केवल जिद की एक गाट खुल जाए तो उल्जे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है जब वो आ जाता है तो फिर किसी चीज की इच्छा नहीं रहती अच्छे लोग खुशिया दे जाते हैं और बुरे लोग सबक दे जाते है ये ऐसा यूग चल रहा है जहां धर्म के नाम पर लढ़ने को सब तयार है लेकिन धर्म के राश्चे पर चलने को कोई भी तयार नहीं है इस कल्यूग में लोग भी कमाल करते हैं, भाई भाई बोलकर और फिर इस्तमाल करते हैं